बूर्णिंग स्टूडेंट आज का हमारा जो टॉपिक है वो है क्या फ्लावर फ्लावर क्या है फ्लावर इस दा रिप्रोडेक्टिव पार्ट्स ऑफ ए प्लांट फ्लावर जो है किसी भी प्लांट्स का रिप्रोडेक्टिव पार्ट्स होता है मतलब इसके अंदर male part भी होता है और female part भी होता है चलिए एक एकंग करके देख लेते हैं इसमें जो आपका ये color part दिखाई दे रहा है जो color part जो दिखाई दे रहा है इसको क्या कहते है petal इसका main काम क्या होता है insect को attract करना pollination के लिए next इसका जो green part है नीचे का green part हमारा होता है sapal इसका function क्या होता है to protect the flower और birds fool या कली को protect करना है ये जो green color का है नीचे तो आप जानी रहे हैं ये stem होता है अब आप आता है male और female parts first हम बात करते हैं female part की female part जो हमारा होता है वो क्या है style, stigma और ovary तो इसमें देखिए ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये दिखाई दे रहा है ये क्या है हमारा ये है stigma ये हमारे female parts है और इसमें male parts आपको दिखा देते हैं ये जो नीचे दिखाई दे रहे हैं इसमें जो yellow color के हैं ये enter हैं और ये stick दिखाई दे रही है वो क्या है? filament enter में क्या होता है? enter में हमारे पास pollen grain होते हैं pollen grain मतलब male gamets होते हैं pollination में के लिए चलिए हम आपको ovary दिखा देते हैं ovary यहाँ पर नीचे होती है दूसरे flower make दिखाते हैं आपको ये देखिए ये देखिए ये हमारा क्या है? ovary ये नीचे का पार्ट दिखाई दे रहा है ये हमारी ovary है ovary के पास क्या होते हैं? जब यहाँ से polygrain stigma के थुरू होते हुए जब एक के पास पहुंचते हैं तब क्या हो जाता है? fertilization होता है सबको समझ में आए तो ये हमारे आज का flower हो गया और flower के parts कल हम पढ़ेंगे pollination in plants Thank you